हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो यहाँ पर देख रहे हैं rvnl का Q3 का रिजल्ट आ चुका है। तो आज हम लोग rvnl का Q3 का रिजल्ट देखेंगे और सबसे लास्ट में टेक्निकल एनालिसिस भी करेंगे और उसमें देखेंगे इंपॉर्टेंट लेवल क्या है कंपनी का। उसके बाद आप लोग डिसीजन ले सकते हैं अपना कि क्या हम लोग स्टॉक के साथ रहना है या नहीं। तो जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आप लोग इस तरीके का वीडियो हमेशा मिस ना करें। तो सबसे पहले टोटल इनकम देख लेते हैं कंपनी है कितना है, तो फाइव थाउजेंड के अराउंड इस बार का इनकम हम लोग देखने को मिल रहा है और लास्ट क्वार्टर में था अराउंड फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड का। तो यहाँ देख रहे हैं फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड से ये फाइव थाउजेंड पे आया, मतलब थोड़ा सा डाउनफॉल है कंपनी के क्वार्टर क्वार्टरली रिजल्ट पे। ईयरली पे भी देखेंगे तो फाइव थाउजेंड टू हंड्रेड से ये फाइव थाउजेंड, मतलब यहाँ पे हम लोग डाउनफॉल देखने को मिल रहा है इनकम में कंपनी का। एक्सपेंसेस देख लेते हैं तो कंपनी के एक्सपेंसेस देख रहे हैं, थोड़ा सा एक्सपेंसेस में डाउनफॉल हुआ है फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड से four thousand five hundred quarterly basis पे। ईयरली बेसिस पे देखेंगे तो फोर थाउजेंड एट हंड्रेड से फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यहाँ भी डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, अच्छी बात है। हम नेट प्रॉफिट देख लेते हैं कंपनी का नेट प्रॉफिट कितना है। तो नेट प्रॉफिट हम लोग देख रहे हैं फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव इस क्वार्टर में है, लास्ट क्वार्टर में था five hundred three hundred seventeen, sorry three hundred twenty five से थ्री हंड्रेड सेवेंटी लास्ट टाइम था। तो यहाँ देख रहे हैं यहाँ पे थोड़ा सा डाउनफॉल हुआ है क्वार्टरली बेसिस पे। ईयरली बेसिस पे देखेंगे तो थ्री हंड्रेड फोर्टी वन से थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ देख रहे हैं कि हम लोगों को दोनों तरफ ही डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, ईयर ऑन ईयर और quarter on quarter, year on year quarter on quarter. तो कुल मिला के हम लोग को अभी प्रॉफिट देखने को नहीं मिल रहा है, बट कंपनी का बहुत सारे ऑर्डर आए हैं, तो हम लोग कुछ टाइम के बाद कंपनी अपने प्रीवियस सारे प्रॉफिट से बहुत ही आगे निकलने वाली है, इसीलिए ये स्टॉक बहुत ही भाग रहा था। चलिए हम लोग टेक्निकल एनालिसिस में इंपॉर्टेंट लेवल भी देख लेते हैं। तो ये कंपनी अभी अराउंड टू हंड्रेड एटी वन पे ट्रेड कर रही है। ये कंपनी बहुत ही ज़्यादा रैली दिखाई है और उसके बाद ये इस जोन पे थोड़ा सा अगर कंसोलिडेट कर रही है, बस यहाँ से ब्रेकआउट होने के बाद ये फिर रैली अपना कंटिन्यू रख सकती है, नहीं तो यहाँ से ब्रेकडाउन आता है तो हम लोगों को 188 का ये लेवल देखने को मिलेगा। ये इम्पोर्टेंट लेवल है क्योंकि ये लेवल के बाद ही कंपनी का ब्रेकआउट हुआ तो और बहुत ही भयानक भागी थी, तो इस लेवल पर आके ये सस्टेन कर पाती है। अगर रिवर्सर यहाँ से होता है इस लेवल से 188 से, तो कंपनी फिर से बहुत ही अच्छा अपना रैली दिखा सकती है। और नहीं तो अगर यहाँ से इस कंपनी का ब्रेकडाउन होता है तो 138 का हम लोग नेक्स्ट जोन देखने को मिलेगा। और हम लोग को ये देखना है कि अब तो रिजल्ट आ चुका है, तो कल इस कंपनी पे क्या असर पड़ता है रिजल्ट का। अगर ये रिजल्ट के कारण फिर से भागना स्टार्ट करती है तो इसका जो हाई है उसके बाद हम लोग कुछ सोच सकते हैं। इस कंपनी का हाई है 342, इसे ब्रेक होता है तो इसके बाद कंपनी अपना नेक्स्ट हाई और अधिक लगा सकती है। तो स्टॉक आप लेने से पहले आप लोग अपना एनालिसिस ज़रूर कर लीजिएगा। मैं फिर मिलता हूँ किसी नए वीडियो के साथ। Bye, thank you.